क्या जमाना था वो भी कि हम लोग इतर ठे काम करते थे सब लोग साथ होते थे और एक दूसरे को भाई बहन के तरह प्यार करते थे कि बहुत साल कुरान में बाते हम अन्दाज रिलीज हुई थी और अन्दाज का मेरा उनका डूएट था वह बहुत पॉपलर हुआ था यू तो आपस में बिगड़ते हैं खपावते हैं पिक्चर पे राज कपूर और नर्गिस दोनों निगाया था हम लोग स्टेज पे गा र ऐसे ना देखा करों तुम सब की तरफ हसास कर लिए ऐसी कुछ स्टार था और आगे लाइन आती थी कि लोग ऐसी ही आदाओं पर फिदा होते हैं तो रफी साब इतना गाने के मूड में थे बड़ा उन्होंने तानवान लेके शेर कहा और जैसे लास्ट लाइन आई उन्हो कि लोग ऐसी फिदाओं पर अदा होते हैं और जो पब्लीक में हसी और रफी साब ने भी हसना शुरू किया मैंने भी हसना शुरू किया गाना तो आगे हुआ ही नहीं हम दोनों हसते रहे और वैसे ही परदा फिर गिराए मिलने को यू तो मिला करती हैं सबसे ओंखे मिलने को यू तो मिलने को यू तो मिला करती हैं सबसे ओंखे जिनके आ जाने के अंदाज जुदा होते हैं तो आपस में बिगहते हैं ख़का होते हैं ऐसे हस हस के न देखा करो तुम सब की तरफ ऐसे हस हस के ऐसे हस हस के न देखा करो तुम सब की तरफ लोग ऐसी ही अदाओं पे खिदा होते हैं तो आपस में विगहते हैं अपा होते हैं आपस में हम लोग मजाग तो होता ही था चुके मैं उनको बहुत चेडा करती थे वैसे वे बहुत शान्त आदमी थे और क्या कहूं मैं जैसे भगवान का आदमी था वो उनमें कोई ऐसे आयब भी नहीं थे ना पान खाते थे ना सुपारी ना शराब ना कोई ऐसी गलत आदत नहीं थी उनको बस थोड़ा खाने का शौक था और गाना तो मैंने उनके साथ बहुत बहुत सारे डुएट्स गाए और कोई-कोई उनके मेरे डुएट इतने अच्छे हैं जो आज भी सुनने के बाद अच्छा लगता है और नव ऐसी आवाज आई ना मुझे लगता है और सो साल में आएगी